नमस्कार, Asim Aryavart में आपका स्वागत है। मेरा नाम है गौरव और ये वीडियो का दूसरा भाग है। आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे विनती होगी कि चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दे ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए बिना समय व्यतीत किए इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं। होती है।
मैं क्यों इसे इतनी बड़ी गलती कह रहा हूं, इसकी एक वजह है, बहुत बड़ी वजह है, क्योंकि अब आप समझ रहे हैं कि इस वक्त ऐसे हालातों में जब पूरी दुनिया परेशान है, रूस यूक्रेन में ऑलरेडी युद्ध चल रहा है, ऐसे में एक और युद्ध शुरू हो जाए भारत और पाकिस्तान के बीच तो ये बिल्कुल ठीक नहीं होता। और मैं एक बार फिर पाकिस्तानी सेना की यहां पर तारीफ करूंगा कि उन्होंने बहुत ही काबिले तारीफ काम किया है शांत ढंग से इस पूरे मामले को हैंडल करने का। लेकिन अब चूंकि भारत की तरफ से गलती हो गई है, अब चूंकि भारत ने मौका दे दिया है, तो पाकिस्तान इस गलती को भुनाने का जो उसका तरीका है वो इसे नहीं छोड़ेगा।
मैं यहाँ पे बता दूं कि पाकिस्तान की तरफ से जो स्टांस है वो इतना ज़्यादा शांत और इतनी ज़्यादा मतलब एक रिस्पॉन्सिबल स्टांस क्यों दिखता है आपको। पाकिस्तान बहुत बड़े क्राइसिस में है, इकोनॉमिकली भी और पॉलिटिकली भी। इंटरनल पॉलिटिक्स में उतनी ज़्यादा वहाँ पे क्राइसिस है क्योंकि नो कॉन्फिडेंस वोट इमरान खान की सरकार के खिलाफ डाल दिया गया है और उस पर वोटिंग होने वाली है। साथ में वहाँ की जो आ, तालिबान जो अफ़गानिस्तान में जब से अमेरिका गया है तालिबान की तरफ से, यानी अफ़गानिस्तान की तरफ से भी बहुत ज़्यादा अटैक्स हो रहे हैं पाकिस्तान में और बलूचिस्तान की तरफ से भी बहुत ज़्यादा अटैक्स हो रहे हैं पाकिस्तान में। मिलिट्री इंस्टॉलेशंस पे, सिविलियन जो इंस्टीट्यूशंस है, मॉस्क मॉस्क जो मस्जिदें हैं उनमें अटैक्स हो रहे हैं। तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा स्थिति गंभीर बनी हुई है। साथ में इकोनॉमिकली भी पाकिस्तान एक बहुत ही नाजुक पोजीशन में है जहाँ पे वो वॉर अफोर्ड नहीं कर सकते, वो युद्ध अफोर्ड नहीं कर सकते। तो उनका स्टांस तो ज़रूर बनेगा ऐसा। आप देख सकते हैं कि जब उनके पास पैसे आते हैं तो वो डायरेक्टली भारत पे अटैक करना शुरू कर देते हैं। आप चाहे 65 की बात करें या 71 या फिर इवन की जो कारगिल हुआ था वहाँ पे भी उनके वेस्ट के बैकिंग थी उनकी और वो यहाँ पे वेस्ट के बैकिंग पे ही उन्होंने अटैक करना शुरू कर दिया था। तो ये कहना गलत होगा कि वो मतलब उनकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी थी वो एक, एक रिस्पॉन्सिबल नेशन के तौर पे थी। उनकी जो सिचुएशन है उसके कारण वो रिस्पॉन्सिबल एक बिहेवियर दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। और सही बात है कि वो अपना इसको एक्सप्लॉइट करेंगे और भारत को एक निगेटिव उसमें दिखाएंगे, जो कि आगे बात चलेगी।
वो हर मंच पर इस बात को लेकर जाएगा और भारत के खिलाफ भारत की मुश्किलें वो बढ़ाएगा। भारत के लिए कई तरह से मुश्किल बढ़ेगी। पाकिस्तान को मौका मिल गया है कि वो भारत की मिसाइल तकनीक पर एक बार फिर से सवाल उठाए। पाकिस्तानी सेना की तरफ से डीजीआईएसपीआर ने बिना देर करते हुए ये सवाल भी उठा दिया था।
इस ये दो चीज़ों को बड़ा वाज़ेह बयान करता है। एक तो उनकी जो भी टीम्स हैं, जो भी ह्यूमन रिसोर्स है, जो इस तरह की हाई टेक चीज़ों को देख रही है, उनकी प्रोफेशनल प्रोएस को ज़ाहिर करता है कि वो क्या है। काफ़ी बड़ा सवालिया निशान है उसके ऊपर। और दूसरा ये उनकी टेक्नोलॉजी जो है उसके ऊपर भी बहुत बड़ा सवालिया निशान है कि उस टेक्नोलॉजी में काफ़ी कमी है मेरे ख्याल में, और उसको मज़ीद उनके उनको काफ़ी काम करना पड़ेगा अपनी टेक्नोलॉजी को इम्प्रूव करने में।
जाहिर है इतनी बड़ी गलती अगर होगी तो कोई भी दुश्मन मुल्क उसका फायदा उठाएगा।
अब ये नैरेटिव जो है पाकिस्तान का, ये नैरेटिव है, जो भी टेक्निकल ये बातें या फिर ह्यूमन रिसोर्स के बारे में जो भी बातें की, ये पाकिस्तान का नैरेटिव है। आप जाके उसको भारत सरकार से क्यों पूछ रहे हैं? मैंने जैसे कहा कि कोर्ट ऑफ इंक्वायरी अभी स्थापित की ही गई है, कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं हुआ है। भारत सरकार ने बस इतना एक्नॉलेज किया है कि वो हमारी मिसाइल थी, उसके अलावा उन्होंने कुछ नहीं कहा है। इसके पीछे क्या कारण रहे, क्या इंटेंशंस रही, क्यों ये हुआ, इसके बारे में अभी कोई चीज़ क्लियर नहीं है। कोई भी आ, मतलब ऑफिशियल जो है ये वो बातें नहीं आई हैं और इसीलिए मुझे नहीं लगता कि इसके बारे में अभी इस तरह की बातें पाकिस्तान वाली वो यहाँ पे चलानी चाहिए।
सेना को जो कहना था उसने कह दिया। दूसरी तरफ पाकिस्तान की सरकार भी इसे बड़ा मुद्दा बनाने जा रही है। पाकिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं मोईद यूसुफ, उन्होंने ट्वीट कर दुनिया से अपील की है कि भारत के इस एक्शन के खिलाफ संज्ञान लिया जाए। ट्वीट में उन्होंने लिखा है कि दुनिया को चाहिए कि वो भारत के व्यवहार, उसकी राजनयिक दिशा और अपने पड़ोस में शांति और स्थिरता की आवश्यकता के प्रति उसकी उपेक्षा के बारे में अपनी बंद आंखों को खोलें। दुनिया को इस घटना को तत्काल संवेदनशीलता और अलार्म के साथ देखना चाहिए। ये तो हो गई पाकिस्तानी सरकार की बात। वैसे दुनिया की तमाम इंटरनेशनल न्यूज एजेंसीज ने भी इस खबर को प्रमुखता से जगह दी है। हर बड़े अखबार ने, हर बड़े इंटरनेशनल अखबार ने इसे कवर किया है। चलिए ठीक है, भारत की मुश्किलें बढ़ेंगी और पाकिस्तान भी अगर ये कदम उठा रहा है तो वो भी जायज है, वो उठा।
मुझे समझ नहीं आता ये जायज़ की बात कहाँ से आती है। I am I am really confused. ये नैरेटिव जो आप पिक कर रहे हैं, ये किस तरह की मुश्किलें बढ़ेंगी? सही है, मुश्किलें बढ़े, वैसे भी कोई मतलब वेस्टर्न मीडिया में हमारे लिए कोई ऐसी अच्छी बातें तो कभी उन्होंने की नहीं है। इवन आफ्टर इसरो, जो हमारा इसरो जो उन्होंने लॉन्च किया था मंगलयान, उस पर भी वहाँ के न्यूयॉर्क टाइम्स में एक रेसिस्ट कार्टून वहाँ पे वो दिखाई गई है। तो भारत के लिए तो उनके उनके मतलब जो उनकी मेंटालिटी है वो कभी सही रही ही नहीं है। हमारे पीएम को भी उन्होंने वो कई बार गलत बोलते हैं। इवन सी ए ए जो है उसके खिलाफ बातें की है, एनआरसी के बारे में बातें करते हैं, उसके बाद अगेंस्ट बातें करते हैं। इवन फार्मर प्रोटेस्ट जो हुआ था उसमें भी घेरने की कोशिश की थी। तो वहाँ पे तो हमेशा ये तो विदाउट एनी स्पेसिफिक जो मैं कहूँ कि आ, कोई आ, जो फॉल्ट है इंडियन गवर्नमेंट का, उसमें उसको ये करके वो एक नैरेटिव बनाने की कोशिश की जाती है हमेशा से। तो वो तो हमेशा से चला आ रहा है, तो इसमें कौन सी ये बड़ी बात है। और पाकिस्तान का अगर नैरेटिव वो पिक करते हैं तो भारत का तो नैरेटिव उन्होंने कभी पिक नहीं किया है। बार बार भारत ने यह जताने की कोशिश की थी कि टेररिज्म जो है वो पाकिस्तान से ओरिजिनेट होता है। आज तक पाकिस्तान पे कोई ऐसी सैंक्शंस नहीं निकली है। हाँ, ये बात है कि जब अमेरिका पे छब्बीस नौ ग्यारह हुआ या लंदन ट्रेन बॉम्बिंग या फ्रांस में ऐसे अटैक्स होने शुरू हो गए, तब जाके उनको ध्यान आया कि अच्छा टेररिज्म की ये परिभाषा है। वो तो आज तक यूएन में टेररिज्म की जो परिभाषा है वो एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं थे। तो जो बाहर की जो भी मेंटालिटी है, अगर वो नैरेटिव जो भी आता है उस पर हम हमें इतना ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। हमारा अगर इस एक हम जैसे इकॉनमी इकोनॉमिकली हम स्ट्रांग होते जा रहे हैं या मिलिट्री हमारा एक दबदबा बढ़ रहा है, तो उसके बाद जो नेगोशिएशन होते हैं किसी और कंट्रीज़ का, वो उस लेवल पे होते हैं जहाँ पे हम अपनी बातें उनके सामने एक मतलब एक स्ट्रांग पोजीशन में रख सकते हैं। तो ये जो मीडिया नैरेटिव है, इसके इसको लेके इतनी ज़्यादा चिंता करना और साथ में पाकिस्तान का नैरेटिव को ही यहाँ पे बढ़ाना कि ये भारत के लिए मुश्किलें पैदा कर सकता है। ठीक है, हम देखते हैं कि कौन सी मुश्किलें पैदा कर सकता है। ए सैट यानी एंटी सैटेलाइट जो वेपन भारत ने टेस्ट किया था, उसके अलावा उस पे भी सैंक्शंस नहीं लगे थे, जबकि वहाँ की मीडिया ने कई बार ये बात उठाई। फिर 370 जो कश्मीर में हटाया गया, उस पर भी वहाँ पे बहुत ज़्यादा हो हल्ला हुआ था। पाकिस्तान ने बार बार ये बात यूएन असेंबली में पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने उठाई, उस पर भी कुछ नहीं किया किसी देश ने। साथ में फिर आपका ये भी देख सकते हैं कि जो बालाकोट हुआ उसमें भी कुछ नहीं किया। बालाकोट में हमने डेलिबरेटली यानी Intentionally we crossed inside the Pakistan aero space और वहाँ पे हमने बॉम्ब्स गिराए। उस पर भी कोई ऐसी हमें मतलब अपोजिशन देखने को नहीं मिली वेस्टर्न गवर्नमेंट, वेस्टर्न एस्टेब्लिशमेंट या दुनिया में किसी भी सरकार के द्वारा। तो ये अपना स्टेटस पे निर्भर करता है कि हमारा जो फॉरेन अफेयर, फॉरेन रिलेशनशिप है वो कैसे रहेंगे। तो ये यहाँ पे आप सिर्फ मीडिया की जो बात करते हैं तो मीडिया इतना ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत नहीं है जियो पॉलिटिकल सिनेरियो में। जब तक हम स्ट्रांग रहेंगे, हमारा एक दबदबा रहेगा, हमारी डेवलपमेंट ऐसी होती रहेगी, तब तक हम इस बात से हमें ध्यान देने की ज़रूरत नहीं कि वेस्ट में चाहे कितनी भी स्टैब्लिश न्यूज़ एजेंसी हो वो हमारे खिलाफ क्या लिखती है उस पर।
उठाना चाहिए, क्योंकि भाई मिसाइल आके भारत के गिरी है, भारत ने गलती की है तो उसका फायदा वो उठाएगा और उठाना चाहिए उसको। लेकिन इसके साथ ही पाकिस्तानी एयर डिफेंस पर भी सवाल उठने शुरू हो गए हैं। और ये सवाल मैं तो उठा ही रहा हूं, ये सवाल पाकिस्तान के भीतर से भी उठ रहे हैं। और ये सवाल उठाने इसलिए भी जरूरी हैं क्योंकि इससे अगर मिसाइल घुस गई है उसमें तो आपके एयर डिफेंस में कहीं ना कहीं कमजोरी है और इस कमजोरी को दूर करना पड़ेगा आपको। तो इसलिए ये सवाल उठने जायज हैं। और क्योंकि अभी आपने कुछ महीनों पहले ही या कुछ हफ्तों पहले ही चाइना से H Q nine B air defence system लिया है, तो अब सवाल यह उठता है कि अगर वो सिस्टम लगा था तो ये मिसाइल क्यों नहीं मार गिराई गई? क्यों ये मिसाइल हवा में उड़ती हुई 124 किलोमीटर का सफर उसने पाकिस्तानी सीमा के भीतर तय किया और वो जाकर पाकिस्तान में गिर गई?
मतलब उसमें
ये बार बार जो सवाल हैं ये उठते रहे हैं कि पाकिस्तान एरोस्पेस का वायलेशन बार बार ऐसा क्यों हो रहा है। ये पहली बार तो नहीं हुआ कि भारत से एक मिसाइल जाके वहाँ गई है, भारत से प्लेन्स भी गए हैं जो कि बहुत अंदर तक, बालाकोट बहुत अंदर है, एक एबोटाबाद एक शहर है, वहाँ पे मिलिट्री इंस्टॉलेशंस है, मिलिट्री ट्रेनिंग है, वहाँ पे उसके बगल में ही बालाकोट पड़ता है और वहाँ जाके हमारे जो एयरक्राफ्ट्स थे, फाइटर जेट्स थे, वो जाके बॉम्बिंग की। साथ में आप ओसामा बिन लादेन का भी जानते हैं, उस समय भी वो, वो जो पाकिस्तान एयर एरोस्पेस को वायलेट किया गया था अमेरिकन हेलीकॉप्टर्स के द्वारा, वहाँ पे भी वो वायलेशन पाकिस्तान ने उसको रेक्टिफाई नहीं किया। अभी जाके चाइनीज एक रडार लिया है, उसके अलावा भी ये वायलेशंस हो रही हैं। तो ये तो क्वेश्चंस बार बार ये होते हैं, उठते हैं। और बात तो ऐसी यही है ना कि जो मैं जैसे मैंने बताया कि पाकिस्तान एक बहुत ही इकोनॉमिक क्राइसिस में गुजर रहा है, तो उनको जो मिलता है, जिस तरह के सस्ते वेपन्स मिलते हैं अपने लेवल के, वही जाके वो इंस्टॉल करते हैं। और चाइनीज़ जो भी इक्विपमेंट्स होते हैं उनके बाद उनके बारे में अभी कोई ऐसी मतलब एक वॉर टेस्टेड, बैटल टेस्टेड वो वेपन्स नहीं दिखने को मिल रही है, <clears throat> क्योंकि चाइना कभी अभी बैटल में रहा नहीं है। लास्ट टाइम उन्होंने लगभग एटीज़ में वियतनाम के साथ उन्होंने एक जंग लड़ी थी। उसके अलावा ऐसा कोई उन्होंने इवन कि उनकी जो मिलिट्री है उनके साथ भी कोई ऐसा बड़ा सा कॉन्फ्लिक्ट देखने को नहीं मिला। गलवान वाली जो बात है वहाँ पे हाथापाई ही हुई थी क्योंकि आर्म्स जो थे वो दोनों तरफ से किसी ने यूज़ नहीं किए थे, एक गोली भी नहीं चली थी। तो इसीलिए और जो पाकिस्तान की जो मुश्किल है वो यही है कि उनके पास पैसे नहीं है कि वो अच्छी वाली इक्विपमेंट्स ले सके।
एक तो ये था कि क्या इसके ख़िलाफ़ सुपरसोनिक के ख़िलाफ़ हमारे पास भी तो है ना एंटी मिसाइल सिस्टम चाइना का दिया हुआ, तो चाइना से हमने जो पिछले दिनों ही लिया है, तो क्या वो इस इलाके के अंदर उसकी बैटरियाँ मुतय्यन नहीं थीं या उनकी रीच में नहीं था? इस तरह के सवालात जो हैं डायरेक्ट या इनडायरेक्टली पूछे गए, आ, लेकिन उन्होंने इनको बड़े टैक्टफुली प्यार से वो किया।
इमरान खान साहब तो ये कहते थे कि अगर पाकिस्तान में कोई ड्रोन आएगा तो हम उसको मार गिराएंगे, अमेरिका का ड्रोन आएगा, किसी और मुल्क का ड्रोन आएगा तो हम ये नहीं है कि हम उसको जवाब नहीं देंगे, हम बड़ा सख्त जवाब देंगे, हम उसको उड़ा के रख देंगे। मैं तो इसको पर्सनली, मेरे लिए तो जो अचंभे की बात है, जो एस्टॉनिशिंग चीज है कि ये 124 किलोमीटर पाकिस्तान में अंदर कैसे आ गई। हमारा अगर एयर डिफेंस सिस्टम उसको मॉनिटर कर रहा था, उसको गिराया क्यों नहीं गया, उसको चेक क्यों नहीं किया गया कि ये क्या कर सकता है। हम तो रिस्पॉन्ड इस तरह कर रहे हैं कि 124 किलोमीटर के अंदर आ गई।
जाहिर है सवाल तो उठेंगे, क्योंकि आ, मैं याद दिलाता चलूं कि बालाकोट में जब स्ट्राइक की थी भारतीय वायुसेना ने, तो उस समय भी ये बात सामने आई थी। मुझे याद है कि जो रक्षा मंत्री हैं पाकिस्तान के, वो खटक शायद हैं, उनसे जब सवाल पूछा किसी पत्रकार ने कि भाई अगर वो विमान अंदर आए, विमान इतनी अंदर तक आए भारतीय वायुसेना के, तो उसको मार क्यों नहीं गिराया गया, उसको शूट डाउन क्यों नहीं किया गया, तो इसका जवाब खटक साहब नहीं दे पाए थे। उन्होंने कहा कि रात हो गई थी और ये था और वो था, वो किसी तरह जवाब को टाल गए। अब दोबारा जब भारतीय मिसाइल ने
ये बात बता दूं कि पाकिस्तान डिफेंस मिनिस्ट्री के पास ऐसा कोई पावर नहीं होता, ना उनका कोई कंट्रोल रहता है, कोई इन्फ्लुएंस है, क्योंकि पाकिस्तान की जो आर्मी है वही सब कुछ अपने हिसाब से, अपने मतलब इंटरनली वो सब कंट्रोल रखती हैं इन सब बातों पे। It is not the same as Indian defence ministry, तो इसीलिए उनके पास कोई जवाब बनता नहीं था। और पाकिस्तान में मिलिट्री से कोई सवाल करता नहीं है। आ, ये इवन की जो 1971 में देश के टुकड़े हो गए थे, जो बांग्लादेश बना था, उसमें भी पाकिस्तान की मिलिट्री से कोई सवाल नहीं किए गए थे। आ, कारगिल वॉर में उस समय के जो जनरल थे परवेज मुशर्रफ, उनको भी सवाल नहीं किया गया। आप देख सकते हैं कि उसके बाद वो डिक्टेटर भी बन गए, फिर प्रेसिडेंट बन गए। तो वहाँ पे तो इसीलिए जो परवेज़ खटक की जो बात कर रहे हैं पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर, उनके पास तो कोई मतलब as in he is a rubber stamp as a defence minister, so he can't really tell, जो उनके पास उनको मालूम ही नहीं है तो वो कहाँ से बातें करेंगे।
पाकिस्तानी एयर स्पेस
तो यहाँ पे दूसरा वीडियो का पार्ट होता है ख़त्म। मैं तीसरे वीडियो के सामने आपसे, आपके सामने फिर से उप-, उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए विदा लेते हैं और साथ में ये ज़रूर विनती करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो अगले भाग के साथ मैं आपके सामने फिर से हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए नमस्ते, जय हिंद।